सफायर सेल्स कॉर्पोरेशन को कारोबार का बट वरिक्ष कहा जाए तो अतिशोक्ती नहीं होगी शाम सुन्दर गोयल ने महज साहे सोला साल की उम्र में स्कूल छोड़कर नौकरी शुरू कर दी थी लेकिन उनका लक्ष्र तो कुछ और ही था साल 1978 में नौकरी से इस्तीफा देने के बाद पार्टनर्शिप में उन्होंने अपने कारोबारी जीवन की शुरूबात की वक्त के साथ बाजार की डिमांड बदल रही थी और श्याम सुन्दर गोयल भी अपने कारोबार का विस्तार करते जा रहे थे उन्होंने प्लास्टिक पाइप, प्लास्टिक फिटिंग और सैनिटरी वेर का काम शुरू किया साल 1996 में सेरा कंपनी की डिलर्शिप लेने के बाद उन्होंने अपना शो रूम बनाया और तीन महीने में ही छे महीने की सेल देने के बाद वो सेरा के सबसे भरोसे मंद डीलर बन गए कारोबार में उनकी धमक का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि बीदे आठ साल से वो चेरमेन कलब के मेंबर है शाम सुन्दर के लिए कस्टमर की सर्विस आज भी पहली प्रात मिकता है सफायर सेल्स की काम्याबी शूने से शिकर की और बढ़ता वो कदम है जिसके साथ कदम ताल का सपना हर कोई देखता है 1973 में जो है वो स्कूलिंग होने के बाद राजाबातुर मोतिलाल मिल्स लिमिटेड में जॉब शुरू किया 78 में जब रेसिकनिशन दिया तो हमारे डाइरेक्टर ने रेसिकनिशन फार दिया बोले कहीं छोड़के नहीं जाना है आपको क्या चाहिए बताईए मैंने बुला कि मेरे उपर काफी बड़ी जिम्मेदारी है और आपके साथ पाथ साल जो आपने मेरे को ट्रेंड किया है सिखाया है अब मुझे आगे बढ़ना है और उसके बाद मैं अपना खुद का बिजनस पार्टनरशिप में शुरू किया और सेरा का काम हमने 1996 में चालू किया काफी दूसरे बड़े ब्रांट उस वक्त हमें अप्रोच किये कि आप इतनी महनत कर रहे हो ब्रांट के लिए काम कर रहे हो क्यो नहीं हमसे जूटते हो हमने कहा कि एक बार जिससे शादी कर लेते हैं फिर उससे डाइवर्स नहीं लिया जाता कितना इनोंने कस्ट किया है उनको कभी भूलनी सकती उपर मैंने भी उनसे कंदा से कंदा मिला कि उनको उतना ही साथ दिया है कभी भी ऐसे कोई चीज के लिए है, कभी मैंने ना नहीं दिया और पिछे हटने नहीं दिया इनको कभी बाकी ब्रैंडस और सेरा में जो डिफरेंस हमने फील किया है यह कंपनी एक डीलर की या फिर एक रिटेलर की या एक चैनल पार्टनर की सेरा ब्रैंडस जो है जिसके साथ जो भी जुड़ा उसके साथ कंपनी ने बहुत ही अच्छे ढंग से रिलेशन मेंटेन किये है सेरा इस फैमिली फॉर अस दे डोंट ट्रीट अस चैनल पार्टनर दे ट्रीट अस फैमिली पापा आपने 1988 से जो भी बिजनेस को जिस तरीके से आगे लिया है उसके जो भी बिजनेस एथिक्स आपके रहे हैं वो एथिक्स आपने हमारे अंदर भी उसी तरीके से अब बुरिंग किया है उसको और भी बढ़ाने की कोशिश की है और आज ये जो भी प्लाटफॉर्म है बना है ये आपके ही बदोलत और आपके ही गाइडलाइन्स से बना है और आपने हमें जो भी गाइडन्स दिया है हम उस गाइडन्स के ही बलबूते पर आगे बढ़ रहे हैं और ऐसा ही गाइडन्स आप हमें देते रहिए ऐसे ही कर दो